हेलो बच्चों, गुड आफ्टरनून। आवाज़ आ रही है आपको मेरी? चलिए, तो अब हम स्टार्ट करने जा रहे हैं अपना आखिरी टॉपिक, जिसमें हमें यहाँ पढ़ना रहेगा जो बचे हुए हमारे tissues हैं, और उनके साथ ही हम कॉकरोच को लेंगे और आज ये पूरा जो हमारा Crash Course है उसको जूलॉजी वाला पार्ट कंप्लीट करेंगे। तो स्टार्ट करते हैं। देखिए, हम लोग जो पढ़ रहे हैं उसमें कनेक्टिव टिश्यू की हमने बात की थी। कनेक्टिव टिश्यू के अंदर आपको मिलता है ब्लड। ब्लड क्यों कनेक्टिव टिश्यू है? क्योंकि ये आपके पूरे बॉडी को कनेक्ट भी कर रहा है। अगर हम ब्लड की बात करें तो आप इसे फ्लूइड कनेक्टिव टिश्यू में रखते हो। फ्लूइड कनेक्टिव टिश्यू क्यों? क्योंकि ये लिक्विड है। इसके अंदर आपको प्लाज्मा मिलेगा, आरबीसी मिलेगी, डब्ल्यूबीसी मिलेगी और साथ में प्लेटलेट्स भी मिलते हैं। तो ये आपके पास में हुआ ब्लड, और जब आपने ब्लड के दो पार्ट किए तो ये है आपका प्लाज्मा जो कि 55% होता है। इसी के साथ आपको मिलते हैं फॉर्म्ड एलिमेंट, और ये होते हैं आपके 45%। अब ये जो आपके फॉर्म्ड एलिमेंट हैं इसके अंदर आपको तीन तरीके के फॉर्म्ड एलिमेंट मिलते हैं। एक जिसको आप बोलते हैं रेड ब्लड कार्पसल्स यानी कि आरबीसी, दूसरा है आपके पास वाइट ब्लड कार्पसल्स यानी कि डब्ल्यूबीसी, और तीसरा है प्लेटलेट्स। ये जो आपके पास में आरबीसी है इसको आप इरिथ्रोसाइट भी बोलते हो और ये डब्ल्यूबीसी ल्यूकोसाइट भी कहलाते हैं। ये जो आपके पास डब्ल्यूबीसी हैं इसमें आपको ग्रेन्युलोसाइट्स और एग्रेन्युलोसाइट्स, ये दो प्रकार के डब्ल्यूबीसी मिलते हैं। ग्रेन्युलोसाइट्स में आपके पास एसिडोफिल, बैसोफिल्स और न्यूट्रोफिल्स, ऐसे ही एग्रेनुलोसाइट में आपके पास लिम्फोसाइट और मोनोसाइट, लिम्फोसाइट्स में भी टी लिम्फोसाइट्स और बी लिम्फोसाइट। तो इस तरीके से ये आपका पूरा जो आरबीसी, डब्ल्यूबीसी, प्लेटलेट्स के साथ में प्लाज्मा और फॉर्म्ड एलिमेंट का कंपोजिशन है, ये क्लियर हो गया होगा। अब आते हैं मसल्स पर। मसल्स में आपको देखना है कि ये आप बहुत सारे लॉन्ग और सिलेंड्रिकल फाइबर्स के फॉर्म में होता है जो आपस में पैरेलल अरेंजमेंट में रहते हैं। ये आपके पास में बहुत सारे फाइन फाइबर्स की बनी होती है और इन फाइन फाइबर्स को आप मायोफाइब्रिल्स बोलते हैं। मसल्स फाइबर में एक बहुत अच्छी कॉन्ट्रैक्शन और रिलैक्सेशन की कैपेसिटी पाई जाती है। जब ये कॉन्ट्रैक्ट होता है तो शॉर्टन यानी कि इनकी साइज छोटी हो जाती है और जब ये रिलैक्स होता है तो इसकी लंबाई बढ़ जाती है और ये अपनी नॉर्मल साइज में आ जाते हैं। उसके बाद में आपके पास में है, यहाँ अगर हम बात करें कि इनका मेन काम क्या है तो ये आपके मूवमेंट में बात करते हैं। मूवमेंट में इनको आपकी ज़रूरत पड़ती है। ये हैं आपके तीन तरीके के स्केलेटन मसल, स्मूथ मसल और कार्डियक मसल। तीन तरीके के मसल्स यहाँ पर आपके पास होते हैं। पहला जो आपके पास में है स्केलेटन मसल, जिसे आप वॉलंटरी मसल्स भी बोलते हैं, स्ट्रेप्टेड मसल भी बोलते हैं, क्योंकि इसके अंदर स्ट्रिएशन पाया जाएगा, अल्टरनेट लाइट और डार्क बैंड पाए जाते हैं। ये आपके पास हैं स्मूथ मसल्स, जिसको कि आप इसमें कोई बैंड नहीं मिलेंगे। और तीसरे हैं आपके पास कार्डियक मसल्स। तो ये जो मसल्स की कहानी है ये पूरी हम लोग एक पहले पढ़ चुके हैं, जिसमें हमने लोकोमोशन और मूवमेंट वाला टॉपिक लिया था। तो अब हम आगे बढ़ते हैं और मसल्स के मैंने यहाँ पर कुछ टेबल की फॉर्म में बना दिया है ताकि आपको कंफर्टेबल रहे और आप इजीली इनको पढ़ सकें। जैसे स्केलेटन मसल स्ट्रेटेड मसल है, कार्डियक मसल ये भी स्ट्रेटेड मसल है, और विसरल मसल या वे स्मूथ मसल्स ये नॉन स्ट्रेटेड मसल्स होती हैं। जो स्केलेटन मसल्स हैं इनमें अल्टरनेट आपको लाइट और डार्क बैंड्स मिलते हैं और यहाँ आपको कार्डियक मसल्स में भी लाइट डार्क बैंड मिलते हैं, लेकिन विसरल मसल में आपको कोई लाइट और डार्क बैंड नहीं मिलते हैं। जिसमें स्केलेटन मसल इसलिए क्योंकि स्केलेटन सिस्टम के साथ में बोन्स के साथ में अटैच रहता है, इसलिए इसको हमने स्केलेटन मसल बोला है। ये कार्डियक मसल इसलिए क्योंकि ये केवल और केवल हार्ट की वॉल्स के अंदर ही मिलती है और विसरल मसल्स जो आपके विसरल organs में मिलेगी। उसके बाद स्केलेटन मसल्स हमारी इच्छा से काम कर सकता है, यानी कि ये वॉलंटरी होता है, जबकि कार्डियक इनवॉलंटरी है और स्मूथ मसल्स भी इनवॉलंटरी होगा। अगर हम इनकी बात करें तो इनकी साइज सिलेंड्रिकल है और ये एज यानी कि सिरों पर गोल होते हैं। आप देख रहे हैं ये सिलेंड्रिकल है और इनके सिरे गोल हैं, जबकि जो आपकी स्मूथ मसल्स हैं वो आपको टेपर एंड मिलेगी और स्पिंडल फॉर्म बोला जा सकता है। मल्टी सेलुलर है, मल्टी यूनि मल्टी न्यूक्लिएटेड है, यूनी न्यूक्लिएटेड होगी। अब आते हैं फिर से मल्टी न्यूक्लिएटेड, वन और टू न्यूक्लिएट, यूनी न्यूक्लिएट। न्यूक्लियस इसमें पेरिफेरी पर मिलते हैं, जबकि यहाँ पर न्यूक्लियस सेंटर पे मिलते हैं। अगर हम स्केलेटन मसल का कॉन्ट्रैक्शन देखें तो स्केलेटन मसल का कॉन्ट्रैक्शन एकदम से होता है, यानी कि फास्ट कॉन्ट्रैक्शन होता है, जबकि जो कार्डियक मसल है उसका कॉन्ट्रैक्शन रिदमिक होता है और ये जो विसरल मसल है इनका कॉन्ट्रैक्शन बहुत स्लो होता है। उसके बाद इनमें क्योंकि बहुत ज़्यादा स्पीड से कॉन्ट्रैक्शन होता है इसलिए ये फैटिग में भी जल्दी आते हैं और जो आपके कार्डियक मसल्स हैं वो कभी फैटिग में नहीं जाते, क्योंकि उनका फैटिग का मतलब है कि अब हम लोग ख़त्म हो रहे हैं, तो इसलिए इसमें फैटिग कभी नहीं होता है। उसके बाद में आते हैं न्यूरल टिश्यू में। न्यूरल टिश्यू आप सभी को पता है कि ये आपके बॉडी के रेस्पॉन्सिवनेस के लिए कंट्रोल करता है। जो न्यूरॉन है, ये न्यूरॉन आपको पता है कि क्या काम करेगा। न्यूरॉन जो भी इंफॉर्मेशन है उसको ये कलेक्ट करता है और आगे ट्रांसमिट करने का काम भी करता है। तो ये जो भी स्ट्रक्चर यहाँ पर बन रही है उसमें आपको डेंड्रॉन, डेंड्राइट्स और यहाँ एक्सोन, साइटोन भी मिल रहे हैं। तो ये आपके पास में न्यूरॉन की स्ट्रक्चर हुई। जो भी इंफॉर्मेशन आएगी वो यहाँ यानी कि डेंड्राइट्स से एंटर करेगी और फिर साइटोन से होकर वो एक्सोन में जाएगी और एक्सोन से होकर फिर यहाँ पर जो सिनेप्टिक नॉब्स हैं वहाँ से होकर ये इस इंफॉर्मेशन को आगे ट्रांसमिट करने का काम करेगी। इसके अलावा आपको यहाँ पर मिलेगा न्यूरोग्लिया। न्यूरोग्लिया जो है हाफ ऑफ द वॉल्यूम यानी कि 50% से ज़्यादा न्यूरोग्लिया बनता है और ये जो न्यूरोग्लिया है ये आपके स्टिमुलेशन में काम नहीं आता है, लेकिन ये उसको सपोर्ट करने का काम करता है। अब यहाँ पर आप देखिए, ये कुछ हमने एक एनसीईआरटी का डायग्राम लिया हुआ है। आसपास न्यूरोग्लिया दिख रहे हैं, डेंड्राइट्स हैं, साइटोन है और एक्सोन इसमें आपको दिख रहा है। यहाँ जो आपका नर्वस टिश्यू है उसकी जो ओरिजिन आप बोलेंगे ये एक्टोडर्मल ओरिजिन होगा। और इसमें अगर हमारी बॉडी में नर्व सेल्स की हम बात करें तो न्यूरॉन्स हमारे पास टेन पावर इलेवन अप्रॉक्स पाई जाती हैं। ये आपकी स्ट्रक्चरल और फंक्शन यूनिट है नर्वस सिस्टम की। दे आर एक्साइटेबल सेल्स, यानी कि इनके अंदर एक्साइटमेंट की पावर होगी। उसके बाद यूज्ड इन इम्पल्स कंडक्शन, जैसे ही कोई नर्व इम्पल्स स्टार्ट होता है उसको ये आगे कंडक्ट करा देती हैं। Largest cell of the body हैं और इनमें कभी भी सेल डिवीजन आपको नहीं मिलता है। न्यूरॉन्स में सेल डिवीजन नहीं होता, लेकिन याद रखिएगा न्यूरोग्लिया जो होती है उस न्यूरोग्लिया में सेल डिवीजन आपको मिलेगा। तो मोर देन 50% जो भी आपके पास नर्वस टिश्यू का वॉल्यूम है वो न्यूरोग्लियल सेल्स होंगी। ये रेस्पॉन्सिबल हैं किस लिए? पैकिंग करने में, सपोर्ट और प्रोटेक्शन करने में। किसके प्रोटेक्शन में? तो न्यूरॉन का, नर्व सेल का प्रोटेक्शन करने के लिए। ये नॉन एक्साइटेबल सेल्स होती हैं जिनमें सेल डिवीजन मिलता है। अब आते हैं हम हमारे लास्ट टॉपिक पर, कॉकरोच की तरफ बढ़ते हैं। कॉकरोच में देखिए ये आपको ब्राउन और ब्लैक बॉडी वाला एनिमल मिलता है। इसकी क्लास आपको पहले से पता है कि इसको हम इंसेक्टा क्लास में रखते हैं। और अगर कोई आपसे फाइलम पूछ रहा है तो नो डाउट आप बता सकते हैं ये फाइलम आर्थ्रोपोडा का मेंबर होता है। लेकिन कॉकरोच ब्राउन और ब्लैक के अलावा आपको ब्राइट येलो, रेड और यहाँ तक कि ग्रीन कलर के कॉकरोच भी मिल सकते हैं। ये एनसीईआरटी में बताया हुआ है और ये ट्रॉपिकल रीजन्स में मिलने वाले कॉकरोच होते हैं। अब इनकी जो साइज है ये है वन बाई फोर इंच से लेकर थ्री इंचेस तक, यानी पॉइंट सिक्स से लेकर सेवन पॉइंट सिक्स सेंटीमीटर तक कॉकरोच हमें मिले हैं। और इनमें आपको एक लंबा एंटीना मिलेगा, इसमें लेग्स हैं जो कि कैसे हैं, जॉइंटेड लेग्स हैं, इसीलिए तो हमने इसको आर्थ्रोपोडा में रखा हुआ है। और उसके बाद ये नॉक्टर्नल एंड ऑमनीवोरस होता है। नॉक्टर्नल का मतलब है ये रात में ही अपनी एक्टिविटी दिखाता है। ऑमनीवोरस का मतलब है कि ये जो इसे मिल जाएगा वो ये खा लेगा, तो ये खा, सब कुछ खा सकता है, इसलिए ऑमनीवोरस हुआ। नॉक्टर्नल है क्योंकि रात्रि के टाइम इसकी एक्टिविटी चलती है। मोस्टली या डैम प्लेसेस पे, यानी कि जहाँ पर मॉइस्चर होता है वहाँ मिलता है। कहाँ? थ्रू थ्रू आउट द वर्ल्ड. पूरे दुनिया में कहाँ नहीं है जो कॉकरोच न मिलते हो। ये आपके लिए एक सीरियस इन्फेक्शंस करना शुरू कर सकते हैं क्योंकि ये बहुत सारी डिजीज़ के वेक्टर होते हैं। इसमें आप देखोगे अगर स्ट्रक्चर की बात करें, जनरल स्ट्रक्चर भी आपको याद होना चाहिए। इसका जो पूरी बॉडी है हेड, थोरेक्स और एब्डोमन में डिवाइडेड होती है। हेड, थोरेक्स, एब्डोमन। यहाँ आपको कंपाउंड आई मिलेगी जिसमें हर आई में 2000 ओमेटिडिया होंगे और हर एक में आपका इमेज बनेगा। उसके बाद जो इसका ऊपर वाला जो डार्क कलर का विंग होगा उसे आप टेगमिना कहते हैं और उसके नीचे जो लगा हुआ है वो आपका हिंड विंग होता है जो असली उड़ने के काम आता है। और बाकी जो आपके पास टेगमिना है ये केवल ऊपर से कवर करने का काम करते हैं। तो यहाँ आपको प्रोथोरेक्स, मीजोथोरेक्स और मेटाथोरेक्स तीन आपको याद रखने हैं और मीजोथोरेक्स से एक पेयर और मेटाथोरेक्स से एक पेयर, दो पेयर आपके विंग्स यहाँ पर निकले हुए हैं। तो प्रोनोटम जो प्रोथोरेक्स के ऊपर है और हेड के ऊपर तक इसको कवर कर रहा है, मीजोथोरेक्स। फिर उसके बाद अगर हम लेग्स की बात कर रहे हैं तो इसमें लेग्स भी जो निकलेंगी, जो भी अपेंडेजेस निकलेंगे, लेग्स हैं, विंग्स हैं, ये सारे के सारे आपके थोरेसिक रीजन से निकलते हैं, एब्डोमेन रीजन से कुछ भी नहीं निकलेगा। तो ये आपको याद रखना है। प्रोथोरेसिक लेग, लेग्स हैं, मेटाथोरेसिक है और एक मीजोथोरेसिक लेग। तो प्रोथोरेसिक, मीजोथोरेसिक, मेटाथोरेसिक लेग्स यहाँ पर होंगी। ये एब्डोमन है, यहाँ आपको एनल सरसाई मिलेंगे जो कि मेल और फीमेल दोनों में मिलते हैं। लेकिन अगर केवल हम मेल की बात करें तो इसके अलावा एक जोड़ी एनल स्टाइल भी पाया जाता है जो केवल और केवल मेल में होता है। अब मॉर्फोलॉजी की बात करिए तो जो कॉमन जो आपका कॉकरोच है वो है पेरीप्लानेटा अमेरिकाना। ये जो पेरीप्लानेटा अमेरिकाना है 34 से 53 सेंटीमीटर मिलीमीटर इसका लॉन्ग होगा और इसके विंग्स होंगे जो एब्डोमेन के बाहर तक निकले हुए होंगे। इसमें बॉडी सेगमेंटेड है। तीन रीज़न आपको बताने हैं। पहला रीज़न है हेड, दूसरा रीज़न है थोरेक्स और तीसरा रीज़न है एब्डोमेन। तो हेड, थोरेक्स और एब्डोमेन, ये तीन रीज़न में हमारे को इस कॉकरोच का जो बॉडी है वो बटा हुआ मिलेगा। अब इसकी जो पूरी की पूरी बॉडी है उसके ऊपर आपको हार्ड काइटिनस एक्सोस्केलेटन मिलेगा, इसी की वजह से ये ब्राउन कलर का आपको दिखता है।
अब हर सेगमेंट में एक्सोस्केलेटन जो होगा उसने हार्ड प्लेट्स बना रखी हैं। ऊपर वाली टॉप, टॉप यानी कि ऊपर, तो जो ऊपर वाली है उसको आप बोलेंगे टर्गाइट, नीचे वाली है स्टर्नाइट और साइड में जो है वो लग रही हैं प्लूरा। तो याद रखिएगा कि टर्गाइट्स यानी कि टॉप वाली यानी ऊपर की तरफ वाली, स्टर्नाइट यानी कि नीचे वाली, तो टर्गम और स्टर्नम भी बोला जा सकता है। इनके बीच में आपको जो मेम्ब्रेन मिलती है वो है आर्टिकुलर मेम्ब्रेन, जिसको आप आर्थ्रोइडियल मेम्ब्रेन बोलते हैं। इसे भी आपको याद रखना होगा कि जो टर्गम स्टर्नम जो जुड़े हुए हैं वो आपस में जुड़े हुए हैं आर्टिकुलर मेम्ब्रेन से। इसमें आपको मसल्स मिलती हैं जो टर्गम और स्टर्नम दोनों के बीच में होती हैं, जिन्हें आप टर्गोस्टर्नल मसल्स का नाम देते हैं। ये टर्गोस्टर्नल मसल्स यहाँ पर दोनों टर्गम और स्टर्नम के बीच में होगी। अब इसमें जो क्यूटिकल है, क्यूटिकल में फोरगट और हिंडगट, नॉट इन मिडगट, याद रखिएगा बहुत इंपॉर्टेंट। हम लोग इसी को रनिंग में पड़ जाते हैं और जल्दबाजी में फोरगट के साथ बिना कुछ सोचे मिडगट भी लगा देते हैं, जबकि मिडगट यहाँ पर आंसर नहीं है। इसमें क्यूटिकल फोरगट में मिलेगी। जैसे अगर मैं बात कर रहा हूँ यहाँ से, तो ये इसका माउथ है और ये इसका एनस है, ये वाला हिस्सा फोरगट है, ये वाला हिस्सा मिडगट है और ये वाला हिस्सा हिंडगट है। तो फोरगट में क्यूटिकल मिलेगा। अगर आपको हिंडगट में देखना है, हिंडगट में क्यूटिकल मिलेगा, लेकिन मिडगट वाले रीजन में क्यूटिकल नहीं होता है, वहाँ पेरिट्रोफिक मेम्ब्रेन का एक लेयर बनता है। अब इसमें जो आपकी जेनाइटल डक्ट्स हैं, ट्रेकिया है, वहाँ पर भी आपको क्यूटिकल मिलेगा। Invagination of cuticle in head is known as tentorium. Tent जैसी एक स्ट्रक्चर है जो इसके हेड में गई हुई है, क्यूटिकल का बना हुआ है। थोरेक्स एब्डोमेन में जो आपको मिलती है उसको आप बोलते हैं एपोडीम्स। याद रखिएगा, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है, एपोडीम्स क्या हैं। तो ये जो आपके क्यूटिकल हैं उसको आपने थोरेक्स एब्डोमेन में एपोडीम बोला हुआ है और अपेंडेजेस आउटग्रोथ हैं क्यूटिकल के बने हुए। अब आते हैं इसके हेड पर। इसका जो हेड है ये ट्रायंगुलर हेड होगा और ये एंटीरियरली 90 डिग्री पर लगा होता है। अगर हम इस तरीके से देखें तो कॉकरोच यहाँ पर इस तरीके से होगा। तो इसीलिए क्योंकि ये यहाँ पर 90 डिग्री पर लगा हुआ है, इसीलिए हम इसको बोलते हैं कि इसका जो माउथ है ये नीचे की तरफ झुका हुआ है, इसलिए इसे हम हाइपोनेथस टाइप का माउथ बोलते हैं। क्यों? क्योंकि माउथ इसमें नीचे झुका हुआ मिल रहा है, तो हाइपोनेथस।
तो इसका जो माउथ है वो 90 डिग्री पर है पूरी बॉडी से, और इसमें नीचे झुके होने की वजह से आप इसे बोल रहे हैं हाइपोग्नेथस माउथ। ये जो हेड इसका बना है ये सिक्स सेगमेंट्स के आपस में जुड़ने से बना है। याद रखिएगा हेड में आपको सिक्स सेगमेंट्स मिलते हैं। तो जब एम्ब्रियोनिक स्टेज होती है तो एम्ब्रियोनिक स्टेज में हेड में छः सेगमेंट पाए जाते हैं और यहाँ ये फ्लेक्सिबल नेक होगी जिसकी वजह से ये सब तरफ मूवमेंट कर सकता है। इसमें जो आपको डोर्सल प्लेट मिलेगी उसको आप वर्टेक्स बोलेंगे, वेंट्रल प्लेट को क्लाइपियस बोलेंगे, लेटरल प्लेट्स को जेना बोलेंगे और फ्रंट प्लेट को फ्रॉन्स भी बोला जाता है। ये आपको याद रखना है। वर्टेक्स है, क्लैपियस है, जेना है और फ्रंट वाली को फ्रॉन्स का नाम दिया जाएगा। ये जो हेड कैप्सूल है इसमें आपको एक कंपाउंड आई दिख रही है जिसमें आपको 2000 ओमेटिडिया यानी कि एक ओमेटिडिया इसकी एक यूनिट है। तो एक कंपाउंड आई में आपको 2000 ओमेटिडिया मिलते हैं जिनसे ये आपको देखता है। ये इमेज जो बना रहा है 2000 इमेज आपकी बन जाएगी। इसमें आपको मोज़ेक विजन मिल रहा है और इसकी जो आपको इमेज मिलेगी वो एपोजिशन या नॉन ओवरलैपिंग इमेज मिलती है। अब इसमें आपको एंटीनी मिलेंगे जो कि थ्रेड लाइक होंगे और इसमें एक मेम्ब्रेनस सॉकेट आपको मिलेगा जिससे कि ये एंटीनी बाहर निकले हुए हैं। यहाँ पर एक सिंपल आई भी मिलती है जिसे आप ऑसेलस बोलते हैं। एंटीना वो आपके पास में सेंसरी रिसेप्टर्स हैं जो एनवायरनमेंट में जो भी कुछ मूवमेंट हो रहा है उसको ये बताते रहते हैं। आते हैं अब इसका जो एंटीरियर एंड है वो अपेंडेजेस बना रहा है जिसमें आपको बाइटिंग और चीविंग, ये आपके लिए क्वेश्चन बन गया है कि किस तरीके के माउथ पार्ट्स कॉकरोच में पाए जाते हैं। तो बाइटिंग और चीविंग टाइप के माउथ पार्ट्स कॉकरोच में होंगे, ये इंपॉर्टेंट बात है। इसमें आपको जो माउथ पार्ट्स में है एक तो आपको मिलेगा लेब्रम यानी कि अपर लिप। आप ऐसे याद रख सकते हैं आगे की तरफ, जैसे ये आपका क्या था सेरिब्रम, फ्रंट वाला जो हिस्सा था वो सेरिब्रम है और जो पीछे वाला हिस्सा है यहाँ पर आपके सेरिबेलम था। बेलम बैलेंस बना रहा था और सेरिब्रम सबसे बड़ा वाला हिस्सा था जो आगे की तरफ होता है। बस यही चीज़ आप जैसे सेरिब्रम फ्रंट वाला हिस्सा था ऐसे लेब्रम आप फ्रंट वाला हिस्सा मानेंगे। तो जो अपर लिप है वो सेरिब्रम है और जो लोअर लिप है उसको आप सॉरी, यहाँ पर हम लोग बात कर रहे हैं माउथ पार्ट्स की, तो लेब्रम है और लेबियम है। लेब्रम और लेबियम, फ्रंट में ब्रम, लेब्रम और लेबियम, दो तो आपको याद हो गए होंगे। फ्रंट वाला लेब्रम है और पीछे वाला लेबियम है। यहाँ आपको बीच में इस तरीके से इसमें कुछ आरी जैसी स्ट्रक्चर मिलती है जिससे ये किसी भी चीज़ को कुतरने का ट्राई करता है, कुतरता है। उसके लिए होते हैं मैंडिबल्स, और इसमें आपको दो इस तरीके की स्ट्रक्चर मिलेगी जिसे आप बोलते हैं मैक्सिला, और एक बीचों बीच इस तरीके का एक होती है स्ट्रक्चर जिसे आप बोलते हैं हाइपोफैरिंक्स, जो कि टंग का काम कर रही है। तो लेब्रम हो गया, लेबियम हो गया, मैंडिबल्स हो गए, मैक्सिला हो गए और हाइपोफैरिंक्स हो गए। बस ये पांच तरीके के आपको माउथ पार्ट्स याद रखने हैं। लेब्रम है, लेबियम है, मैंडिबल्स है, मैक्सिला है और हाइपोफैरिंक्स है। अब आप देखेंगे इसमें आपको पेयर में कौन-कौन से मिल रहे हैं और कौन-कौन से सिंगल मिल रहे हैं। तो लेब्रम आपका सिंगल है, लेबियम आपका सिंगल है, हाइपोफैरिंक्स सिंगल है, लेकिन मैंडिबल्स आपके डबल हैं, पेयर में हैं, और मैक्सिला ये भी आपके पेयर होते हैं। अब एक तो हुआ ये क्वेश्चन, लेकिन दूसरा क्वेश्चन फिर से आप ध्यान से देखिए। ये आपका अपर लिप है, ये लोअर लिप है, ये लेब्रम है, ये लेबियम है, ये दो मैंडिबल्स हो गए हैं और दो मैक्सिला हो गए। तो अगर पेयर्ड स्ट्रक्चर की बात कर रहे हैं तो मैंडिबल और मैक्सिला पेयर्ड होते हैं, बाकी तीनों अनपेयर्ड रहते हैं, सिंगल होते हैं। लेकिन अगर हम पेल्प की बात कर रहे हैं तो इसमें मैक्सिला और लेबियम दोनों में आपको पैल्प मिलते हैं। सेंसरी पैल्प आपको कहाँ मिलेंगे? लेबियम में मिलेंगे और मैक्सिला में मिलेंगे। तो अपर लिप को लेब्रम और a pair of mandible, a pair of maxillae and lower lip labium. उसके बाद अ मीडियन फ्लेक्सिबल लॉब, यानी कि टंग की फॉर्म में काम करने वाला, क्योंकि इसी के बेस पर आकर इसकी सलाइवरी ग्लैंड खुलती है। तो ये जो सलाइवरी ग्लैंड यहाँ पर खुल रही है हाइपोफेरिंक्स में खुलेगी, और यहाँ पर आपको ये पूरी एक कैविटी है जो माउथ पार्ट्स को ने इसको कवर की हुई है। तो जब भी ये कुछ कुतरेगा तो ऊपर से लेबी, लेब्रम और नीचे से लेबियम उसको रोकेंगे और मैंडिबल्स कुतरने का काम करेंगे। और ये जो पैल्प लग रहे हैं ये इसको टेस्ट का नॉलेज देते हैं। उसके बाद में आते हैं आपके हेड, हेड के बाद में थोरेक्स। अब थोरेक्स में आपको तीन रीजन मिलते हैं, प्रोथोरेक्स, मीजोथोरेक्स और मेटाथोरेक्स। ये जो हेड है ये थोरेक्स से एक नेक के थ्रू लगा हुआ मिलेगा। अब इसमें जो फर्स्ट पेयर ऑफ विंग्स आते हैं ये मीजो यानी कि बीच वाले थोरेक्स से आ रहे हैं और जो सेकंड पेयर हैं वो मेटाथोरेक्स से आ रहे हैं। प्रोथोरेक्स से कोई विंग्स नहीं निकलते हैं क्योंकि दो पेयर हैं तो एक पेयर मीजोथोरेक्स से और एक पेयर मेटाथोरेक्स से आपके विंग्स निकल आते हैं। लेकिन अगर हम लेग्स की बात कर रहे हैं, इसकी टांगों की बात कर रहे हैं, तो इसमें आपको तीन जोड़ी टांगें मिलती हैं। एक जोड़ी प्रोथोरेक्स, दूसरी जोड़ी मीजोथोरेक्स और तीसरी जोड़ी मेटाथोरेक्स से लगी होती है। उसके बाद में आप देखेंगे जो फोर विंग्स हैं यानी कि मीजोथोरेसिक हैं, जो मीजोथोरेक्स बीच वाले से निकले हैं उसको आपने बोला है टेगमिना। ये देखिए, ये टेगमिना हो गया जो आपका मीजोथोरेसिक विंग्स होते हैं। ये ओपेक हैं और डार्क हैं, लेदरी हैं यानी कि चमड़े जैसे मोटे हैं और कवर किए हुए हैं हिंड विंग्स को। ये जो आपको हिंड विंग्स दिख रहे हैं उसको ये कवर करके रखते हैं रेस्ट के टाइम पर, और जो उड़ने का काम है वो सारा कौन करेगा, हिंड विंग्स करेंगे। तो hind wings are very important for flying. They are transparent and membranous and are used in flight. ये आपसे पूछा जा सकता है कि which wings are responsible for flight in cockroach, तो आपका आंसर होगा हिंड विंग्स, क्योंकि जो टेगमिना है ये आपके मीजोथोरेसिक विंग्स हैं और ये केवल एक तरीके से डेकोरेटिव आप मान सकते हैं। और यहाँ जब आपको उड़ना है तो हिंड विंग्स का ही सहारा लेना होता है। उसके बाद आते हैं थोरेसिक सेगमेंट में। आपको हर, हर थोरेसिक सेगमेंट में एक पेयर मिलता है वॉकिंग लेग्स का, यानी कि टोटल आपके पास में कितनी लेग्स हो गई, थ्री पेयर्स। तो तीन पेयर आपके पास में होती है। इसमें आपको जो एक बड़ा सा दिखेगा ये तो होगा आपका कॉक्सा। यहाँ पर जो सबसे छोटा पार्ट इसमें होता है उसको आप बोलते हो ट्रोकेंटर। उसके बाद आता है फीमर, फीमर के बाद टीबिया और टीबिया के बाद टार्सस। तो ये आपको याद रखना है कि पहले नंबर पर कॉक्सा, फिर दूसरे नंबर पर ट्रोकेंटर, फिर तीसरे नंबर पर फीमर, फिर टीबिया और फिर टार्सस। यहाँ जो इसमें टार्सस है इसमें आपको फाइव सेगमेंट्स मिलते हैं। तो ये सेगमेंटेड स्ट्रक्चर होती है। तो यहाँ आपके पास कॉक्सा, ट्रोकेंटर, फीमर, टीबिया और टार्सस। टीबिया पे आप देखेंगे इस पे आपको कुछ स्पाइक जैसी स्ट्रक्चर दिख रही है। इसका अगर आप देख रहे हैं तो सबसे छोटा जो हिस्सा है ये smallest part of the leg is trochanter. और अगर लार्जेस्ट पार्ट बात कर रहे हैं तो टीबिया इसका लार्जेस्ट पार्ट होगा। लार्जेस्ट हो गया टीबिया और स्मॉलेस्ट हो गया ट्रोकेंटर। ये दोनों आपको याद रखने हैं। इस तरीके से भी क्वेश्चन बनाया जा सकता है। उसके बाद आते हैं इसके एब्डोमन पर। तो एब्डोमन में चाहे आप मेल का बात करो चाहे आप फीमेल एब्डोमन की बात करो, दोनों में टेन सेगमेंट्स होंगे एडल्ट स्टेज में। लेकिन अगर हम एम्ब्रियोनिक स्टेज में बात करें तो इसमें इलेवन सेगमेंट्स होते हैं। और इसी कारण हम इसमें अगर देखते हैं तो जब एम्ब्रियोनिक स्टेज होती है तो एम्ब्रियोनिक स्टेज में हेड में सिक्स सेगमेंट्स होते हैं, थोरेक्स में थ्री सेगमेंट्स होते हैं और एब्डोमन में इलेवन सेगमेंट्स होते हैं। जैसा कि मैंने अभी आपको बताया था, हेड रीजन सिक्स सेगमेंट्स। अब जब ये एडल्ट बन गया है तो इसके अंदर हेड में केवल एक सेगमेंट होगा, थोरेक्स तो वही तीन सेगमेंट वाला है, लेकिन अब एब्डोमन भी इलेवन की जगह पर टेन सेगमेंट्स का रह जाता है। तो टोटल आपको वहाँ पर जो एम्ब्रियोनिक स्टेज में सेगमेंट मिलेंगे वो ट्वेंटी सेगमेंट होंगे, और जब आप एडल्ट में सेगमेंट्स काउंट करेंगे तो आपको एडल्ट में केवल फोर्टीन सेगमेंट्स मिलते हैं। ये भी एक अच्छा क्वेश्चन आपके लिए बन सकता है। उसके बाद अगर हम बात कर रहे हैं फीमेल के अंदर, तो फीमेल के अंदर आपको सेवंथ स्टर्नम, स्टर्नम यानी कि नीचे वाला, टर्गम यानी कि ऊपर वाला, तो टर्गम टॉप वाला है, स्टर्नम नीचे वाला है। तो ये जो स्टर्नम यहाँ पर है ये बोट शेप हो जाता है और आठवें और नवें स्टर्नम के साथ में मिलकर एक ब्रूड पाउच या जेनाइटल पाउच का फॉर्मेशन कर देता है। ये जो आपके लिए ब्रूड पाउच या जेनाइटल पाउच बना है, ये आपके जो फीमेल गोनोपोर्स हैं, स्पर्मेथिकल पोर्स हैं और कोलेटरल ग्लैंड्स, इन सभी को यहाँ पर ये रखता है। कोलेटरल ग्लैंड पर याद रखिएगा, अभी हम जब इसमें रिप्रोडक्टिव सिस्टम पढ़ेंगे, फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम पढ़ेंगे, तब मैं आपको कोलेटरल ग्लैंड्स के बारे में बताऊंगा। एक तरफ की कोलेटरल ग्लैंड ज़्यादा डेवलप है, ज़्यादा ब्रांच्ड है, और एक तरफ की कोलेटरल ग्लैंड कम डेवलप होती है। अगर हम मेल की बात करें तो ये जो जेनाइटल पाउच बना है ये कहाँ मिलेगा? ये एब्डोमेन के पीछे की तरफ हिस्से में मिलेगा। और इसमें आपको नाइन्थ और टेंथ सेगमेंट्स जरूर याद रखिएगा, कॉकरोच में सारा खेल सेगमेंट्स का ही होगा। तो अगर हम सेवन्थ के साथ में एट्थ नाइन्थ जोड़ देते हैं तो फीमेल में बनता है, और अगर मैं नाइन्थ और टेंथ यहाँ पर जोड़ रहा हूँ। क्या? तो नाइन्थ और टेंथ में याद रखिएगा डोर्सल यानी कि ऊपर वाला, और ऊपर बोलते ही टर्गा, और नीचे से ये आपका नाइन्थ सेगमेंट। तो आपका नाइन्थ और टेंथ टर्गम और नाइन्थ स्टर्नम ये मिलकर यहाँ जेनाइटल पाउच बना रहे हैं, जिसमें आपको dorsal anus, ventral male genital pore ये मिलते हैं, और इसी के साथ यहाँ मेल गोनेपोफाइसिस मिलते हैं। अगर मेल की बात करें तो यहाँ आपको एक thread like short anal style, बस याद क्या रखिएगा कि जो मेल होते हैं वो स्टाइल मारने का काम करते हैं। किसी भी लड़की को देखा नहीं, स्टाइल मारना शुरू कर दिया, तो बस वही यहाँ आप याद रखें कि स्टाइल कौन मार रहा है, मेल मार रहा है। तो यहाँ जब आप यहाँ डायग्राम देखेंगे तो ये जो आपको दिख रहे हैं ये एनल सरसाई हैं, जो कि मेल और फीमेल दोनों में पाए जाएंगे। तो एनल सरसाई मेल और फीमेल दोनों में होते हैं, और एनल स्टाइल सिर्फ मेल यानी कि स्टाइल मारने का काम मेल के पास होता है। उसके बाद में both sexes tenth segment bears a pair of joint filamentous structure called anal cerci, और ये इसमें वाइब्रेशंस वगैरह को कलेक्ट करने के लिए होता है। अब आते हैं यहाँ पर एनाटॉमी पर। तो एलिमेंट्री कैनाल की बात करें तो इसमें आपको तीन चीज़ें याद रखनी हैं। एक तो आपको याद रखना है फोरगट, एक याद रखनी है मिडगट, और एक याद रखनी है हिंडगट। ये हो गया। अब इसके बाद आप इसको बिल्कुल पतला करिएगा, और पतला करने के बाद इसको फिर मोटा करते हुए आप यहाँ पर ले जाएंगे। तो ये आपके पास तीन हिस्से हो गए हैं। यहाँ से यहाँ तक का जो हिस्सा है इस हिस्से को आप फोरगट बोलोगे। ये वाला जो हिस्सा आपको दिख रहा है ये वाला हिस्सा आपका मिडगट होगा, और ये जो आपको यहाँ से यहाँ तक का हिस्सा दिख रहा है ये पूरा हिस्सा आपका हिंडगट वाला हिस्सा है। और बहुत सिंपल बन जाता है कि ये जो आपको दिख रहे हैं डार्क डार्क से, ये जो आपको फाइब्रस स्ट्रक्चर दिख रही है, ये फाइब्रस स्ट्रक्चर मार्क कर रही है कि हाँ अब हमारे लिए फोरगट ख़त्म हो गया है, मिडगट चल गया है, फिर वापस से ये आ गई है। तो यहाँ जो आपको ये दिख रहे हैं ये सिक्स टू एट होते हैं और इन्हें आप नाम देते हैं हिपैटिक सी की।
हेपेटिक सीका या हेपेटिक सीगी। और ये जो आपको दिख रहे हैं ये 100 से लेकर 150 तक होते हैं और इन्हें आप बोलते हैं मालपीगियन ट्यूब्यूल। 100 टू 150 मालपीगियन ट्यूब्यूल्स होते हैं। इनका काम है एक्सक्रीशन में और नाम से ही पता लग रहा है हेपेटिक सीगी, इनका काम होगा डाइजेशन में। तो ये आपके पास में एलिमेंट्री कैनाल बनती है। ये mouth, pharynx, oesophagus, crop, gizzard, उसके बाद हेपेटिक सीगी, मिडगट, मिडगट के बाद में मालपीगियन ट्यूब्यूल्स, फिर उसके बाद में इलियम, इलियम के बाद कोलन और कोलन के बाद में रेक्टम, रेक्टम के बाद में एनस। तो ये आपका हो गया एलिमेंट्री कैनाल। तो एलिमेंट्री कैनाल में फोरगट, मिडगट और हिंडगट तीन रीजन आपको बनाने हैं। माउथ जो ओपन होगा एक शॉर्ट ट्यूबुलर स्ट्रक्चर में, जिसको आप बोलोगे फेरिंग्स। तो माउथ के जस्ट बाद आएगी फेरिंग्स, इसके अंदर आपको मिलेगी सलाइवा। सलाइवा में कार्बोहाइड्रेट डाइजेस्टिव एंजाइम्स जैसे कि अमाइलेज होगा, इसके अलावा इसमें सेलुलेज होगा जो सेलुलोज को डाइजेस्ट करेगा, इसके अलावा इसमें काइटिन का डाइजेशन करने के लिए काइटिनेज होता है। ये इतना अच्छा ऑमनीवोरस ऑर्गेनिज्म है कि अगर इसको कुछ ना मिले तो ये अपनी जो इसने काइटिन का जो कवर हटाया है उस काइटिन के कवर को भी ये खा सकता है, यानी कि इसके पास काइटिनेज होता है। उसके बाद में एक आपको ट्यूबुलर स्ट्रक्चर मिलेगी जिसे आप ईसोफेगस बोलेंगे। तो माउथ, माउथ के बाद फेरिंग्स, फेरिंग्स के बाद ईसोफेगस, ईसोफेगस के बाद में आपको एक बड़ा सा जो थैला दिख रहा है वो स्ट्रक्चर होगी क्रॉप। आप देख सकते हैं क्रॉप एक बड़ा थैलेनुमा स्ट्रक्चर होगा जिसमें कि हम फूड स्टोरेज का काम करते हैं। उसके बाद क्रॉप के पीछे आपको मिलेगा गिजार्ड। ये जो आपको स्ट्रक्चर दिख रहा है फूला हुआ, इस फूले हुए स्ट्रक्चर को बोलते हैं गिजार्ड, जो कि ग्राइंडिंग करने के काम आ रहा है। इसके अंदर 6 क्यूटिकुलर टीथ्स होते हैं जो किसी भी फूड का ग्राइंड करने का काम करते हैं। It is an outer layer of thick circular muscles. बाहर की तरफ इसमें आपको मिलती है सर्कुलर मसल्स और अंदर की तरफ मिलते हैं क्यूटिकल के छः, सिक्स हाईली काइटिनस प्लेट्स, जिसको आपने बोला है टीथ। तो ये आपकी हो गई है गिजार्ड।
ये जो फूली हुई स्ट्रक्चर आपको दिख रही है ये गिजार्ड है। ये काम क्या कर रही है? तो grinding of the food. Storing of food का काम क्रॉप में किया जाएगा, ग्राइंडिंग ऑफ फूड, फूड का काम गिजार्ड में किया जाएगा। और उसके बाद तो जी से गिजार्ड और जी से ग्राइंडिंग, तो ग्राइंडिंग ऑफ फूड गिजार्ड। उसके बाद जो फोरगट है उसमें आपको क्यूटिकल मिलेगी। अभी आपको याद आ रहा हो, मैंने थोड़ी देर पहले ऐसे करके बताया था, ये फोरगट है, मिडगट है, हिंडगट है। फोरगट में क्यूटिकल है और हिंडगट में क्यूटिकल है और मिडगट में क्यूटिकल नहीं होता है। उसके बाद range of six to eight blind tubules called hepatic caeca are present. ये कितने हैं? ये हेपेटिक सीकी सिक्स टू एट होते हैं। और ये इसमें आपको कहाँ मिलेंगे? ये मिलेंगे आपके फोरगट और मिडगट के जंक्शन पर। They secretes digestive juice like carbohydrate के लिए, प्रोटीन के लिए और फैट के डाइजेशन के लिए एंजाइम्स सारे इन हेपेटिक सीकी से मिल जाते हैं। उसके बाद में आइए क्रॉप, क्रॉप के बाद में गिजार्ड, गिजार्ड या प्रोवेंट्रिकुलस। तो गिजार्ड को प्रोवेंट्रिकुलस भी कहते हैं। ये गिजार्ड का सेक्शन है जिसमें आप देख रहे हैं कि यहाँ आपको ये वन, ये टू, ये थ्री, ये four, five and six. So these are six cuticular teeth. Outer layer यहाँ आपको मिल रही है, आउटर लेयर, ये पूरी आउटर लेयर है सर्कुलर मसल्स की, थिक सर्कुलर मसल्स जो इसको बार-बार ऐसे करके डाइजेस्ट करने का काम करते हैं। और अंदर की तरफ आपको क्यूटिकल के थिक टीथ्स मिलते हैं। Six highly chitinous plates called teeth. Gizzard helps in grinding the food particles. और यही इसका साइड वाला व्यू लिया है, तो यहाँ आपको ये तो मिल जाएगा क्रॉप और उसके नीचे की थिक क्यूटिकुलर टीथ्स यहाँ पर मिल जाएंगे। एक पैडेड स्ट्रक्चर होगी इसके नीचे और हेयर्स लग रहे होंगे जो छान कर नीचे आने देगी। एक स्टोमोडियल वाल्व लग रहा है जो अपोजिट डायरेक्शन में जाने से रोकेगा। और यहाँ हेपेटिक सीकी हैं जो अपना सिक्रीशन डायरेक्टली यहाँ एलिमेंट्री कैनाल में छोड़ देते हैं। तो इस तरीके से आपको ये दोनों सेक्शन, ये एक तो है ट्रांसवर्स सेक्शन और एक यहाँ पर लॉन्गिट्यूडनल सेक्शन है। तो मेरे ख्याल से ये आपको क्लियर हो गया होगा कि हाउ गिजार्ड वर्क्स, क्योंकि ये इतने सारे क्यूटिकुलर इसके अंदर हैं, अ, सिक्स टीथ्स हैं और सर्कुलर मसल्स हैं जो कि इसको क्या कर रहे हैं, ग्राइंड करने में हेल्प कर रहे हैं।
उसके बाद आते हैं मिडगट में। मिडगट में मैंने आपको बताया था कि क्या नहीं होता है। मिडगट के अंदर आपको क्यूटिकल नहीं मिलता है, तो मिडगट में क्यूटिकल नहीं है। तो ये पहले तो ये समझें कि फोरगट में क्यूटिकल का क्या काम है। तो मैं ऐसा मानते हैं कि ये कुछ भी खा सकता है, कुछ भी अगर इसने शार्प कोई ऑब्जेक्ट अगर इसने खा लिया है तो उस शार्प ऑब्जेक्ट को इसे क्या करना पड़ेगा, इससे फोरगट को स्क्रैच होने या कटने से बचाने के लिए क्यूटिकल पाई जाएगी। मिडगट में क्या हुआ है, मिडगट में जो फूड पार्टिकल्स आते हैं उसके ऊपर एक पेरिट्रॉफिक मेम्ब्रेन बन जाती है। वो पेरिट्रॉफिक मेम्ब्रेन जो एंजाइम्स हैं उनके लिए परमिएबल होती है और उसी की वजह से वहाँ डाइजेशन हो जाता है। डाइजेशन होता रहता है, आगे पहुंचता रहता है। जब हम मिडगट से हिंडगट में जाएंगे तो वहाँ एक स्पाइन टाइप स्ट्रक्चर है जो उस पेरिट्रॉफिक मेम्ब्रेन को काट देगी और वापस से जो भी अब बचा है फूड का पार्ट वो अब हिंडगट में चला जाएगा। तो अब midgut peritrophic membrane forms peritrophic membrane, और ये कौन बना रहा है, ये मिडगट की वॉल्स के थ्रू बन जाता है, ताकि अगर उसमें कोई हार्ड ऑब्जेक्ट हो तो वो इस कॉकरोच की एलिमेंट्री कैनाल को नुकसान नहीं पहुंचा पाए। अब मिडगट और हिंडगट पे आपको मिलते हैं 100 to 150 yellow colour thin filamentous Malpighian tubules. और फिर ये काम क्या करते हैं, ये एक्सक्रीटरी प्रोडक्ट को हीमोलिम्फ, यानी कि क्योंकि इसमें आपको ओपन सर्कुलेटरी सिस्टम मिलता है इसलिए ये जो इसमें हीमोलिम्फ है उसमें जो भी एक्सक्रीटरी मटेरियल है वो मालपीगियन ट्यूब्यूल कलेक्ट करते रहते हैं। अब अगर हम बात करें तो हिंडगट, उसमें जो मिडगट के बाद में आने वाला स्ट्रक्चर है उसके तीन पार्ट हैं, इलियम है, कॉलन है और रेक्टम है। तीन पार्ट इसके बनते हैं। रेक्टम एनस के थ्रू बाहर खुल जाता है और रेक्टम में आपको सिक्स रेक्टल पैपिला मिलते हैं जो कि इसके लिए पानी का एब्जॉर्प्शन भी कर लेते हैं। आते हैं ब्लड वैस्कुलर सिस्टम पर। ब्लड वैस्कुलर सिस्टम इसका ओपन टाइप का होता है। ओपन टाइप का है यानी कि थोड़े टाइम जो हार्ट में बहने के बाद ये ओपन स्पेस में आ जाता है। अब यहाँ आप देखो कि इसमें ब्लड वेसल्स प्योरली डेवलप हैं और इसमें एक हीमोसील स्पेस में आकर ये खुल जाती हैं। जितने भी विसरल organs हैं ये सारे के सारे हीमोसील में यानी कि ब्लड में डूबे हुए रहते हैं, लेकिन इसका जो ब्लड है वो हीमोलिम्फ जो है वो ट्रांसपेरेंट है, उसके अंदर आपको कोई रेड कलर का पिगमेंट नहीं मिलेगा। हीमोलिम्फ कलरलेस है, लेकिन अगर कॉकरोच का पूछ रहे हैं तो कॉकरोच में ये कलर्ड होता है। उसमें हीमोग्लोबिन कहाँ घुला हुआ है? प्लाज्मा में घुला हुआ है। हमारी प्लाज्मा में हीमोग्लोबिन नहीं है, हमारे हीमोग्लोबिन आरबीसी में होता है। लेकिन जो अर्थवर्म है उसमें आपको हीमोग्लोबिन कहाँ प्लाज्मा में घुमा घुला हुआ मिलेगा, और इसमें आपको हीमोग्लोबिन की ज़रूरत ही नहीं है, क्योंकि जो सेल्स हैं they are directly in contact with environment through trachea and tracheole. तो ट्रेकिया और ट्रेकियोल्स इसमें मिलते हैं, जिसकी वजह से ये अपने आप को डायरेक्ट कांटेक्ट में रखती हैं किसके? एटमॉस्फेयर के। इसका जो हार्ट है वो एलोंगेटेड है और मस्कुलर है, ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर है और मिड डोर्सल यानी कि बिल्कुल यहाँ बीचों बीच आपको मिलने वाला है। जबकि अगर हम हमारे हार्ट की बात करें तो हमारे हार्ट वेंट्रल साइड पर आ जाता है, यहाँ मिड डोर्सल पर है, हमारा लगभग मिड वेंट्रल साइड पर होता है। और इसमें आपको मिलता है न्यूरोजेनिक हार्ट और ये थर्टीन चैम्बर्ड होता है। यहाँ मत जाइएगा, यहाँ ट्वेल्व चैम्बर लिखे बने हुए हैं, लेकिन आपको काउंट याद रखनी है। थर्टीन चैम्बर्ड का इसका हार्ट होता है और ट्वेल्व पेयर्स आपको एलरी मसल्स की मिलती हैं। Alary muscles are those muscles which are responsible for contraction of heart. याद रखना है, एलरी मसल्स इंपॉर्टेंट हैं। This is differentiate into funnel shape chambers with ostia on either side. और यहाँ आपको एलरी मसल्स कितनी मिल रही हैं? यहाँ आपको मिलेगी ट्वेल्व पेयर्स ऑफ एलरी मसल्स। अब जो यहाँ पर ब्लड है ये आपको तीन पार्ट्स में बटा हुआ मिलेगा। <clears throat> एक पेरी न्यूरल साइनस है, एक पेरी विसरल साइनस है और एक पेरी कार्डियल साइनस है। तो यहाँ पर ये दो आपको मेम्ब्रेन्स मिलती हैं, दो डायफ्राम आप यहाँ पर बोल सकते हैं। एक डायफ्राम है जो कि आपको मिलेगा हार्ट और विसरल कैविटी के बीच में, और दूसरा जो आपको डायफ्राम मिलेगा वो मिलेगा इसकी जो नर्व कॉर्ड है उसके और विसरल के बीच में। तो ये दो आपके पास में डायफ्राम हो गए। ये परफोरेटेड हैं यानी इनमें छेद होते हैं, जिसकी वजह से ये जो भी इसके अंदर फ्लूइड है उसका एक्सचेंज हो सकता है। तो जो भी यहाँ पर आपको ब्लड दिख रहा है आप देख सकते हैं कि इस तरीके की इसकी स्ट्रक्चर होगी। ये एकदम लास्ट वाला है और ये इसके बाद वाले हैं।
तो जो भी यहाँ पर ब्लड आएगा वो ब्लड यहाँ से होकर इनमें एंटर कर जाता है, और अगर रिवर्स होने वाला होता है तो ये इस तरीके से चौड़े हो जाते हैं, जिसकी वजह से ब्लड रिवर्स डायरेक्शन में नहीं जा पाता है। तो इसमें जो ब्लड का फ्लो हो रहेगा वो हमेशा पीछे से आगे की तरफ ही रहेगा और हर सेगमेंट में इसमें हार्ट के अंदर ब्लड एंटर होता रहेगा। फिर वो हेड और यहाँ से होकर वो हीमोसील और पेरीन्यूरल साइनस पूरा यहाँ से ब्लड होते हुए वापस ऊपर जाएगा, हार्ट के थ्रू आगे आ जाएगा। और यहाँ ये इसका फ्रंट व्यू लिया हुआ है, ऊपर से लिया है, जिसमें एलरी मसल्स और एंटीरियर एओर्टा या चैम्बर ऑफ हार्ट बताए हुए हैं। और ये आपके पास में यहाँ इसके हार्ट का साइड व्यू हमने लिया है, जिसमें तीन पार्ट्स में इसका बॉडी बटी रहती है। अब ये जो साइनस है वहाँ से एंटर करेगा ऑस्टिया से और पंप किया जाएगा एंटीरियरली, यानी कि पीछे से आगे की तरफ हम इसमें ब्लड को फेंकते हैं। उसके बाद आते हैं इसका respiratory system. Respiratory system consist of network of trachea, tracheoles, और इसमें आपको टेन पेयर्स छोटे-छोटे से आपको होल्स दिखते हैं जिसे आप स्पाइरेकल्स बोलते हैं। तो ये तो हो गया आपका स्पाइरेकल्स। स्पाइरेकल्स के बाद में आप लेंगे एट्रिया, ट्रेकियोल, ट्रेकिया, और ट्रेकिया के बाद में आपको मिलेगा ट्रेकियोल, जो कि डायरेक्टली टिश्यू में और एयर सप्लाई कर देता है। तो आप यहाँ देख रहे हैं ये जो स्पाइरेकल्स बनते हैं इनमें भी याद रखिएगा कि दो जो हैं two pairs, two pairs spiracles are on thorax region, और जो बाकी के, क्योंकि यहाँ पर आपको मिलते हैं टेन पेयर्स, तो जो आपके एट पेयर्स हैं, ये आपको मिलते हैं एब्डोमन। एब्डोमन में आपको टेन पेयर्स क्या मिल रहे हैं, एट पेयर्स क्या मिल रहे हैं, स्पाइरेकल्स मिल रहे हैं। तो एट पेयर्स एब्डोमन में है और टू पेयर्स थोरेक्स में है, तो टोटल आपके पास में टेन पेयर्स होते हैं। ये स्पाइरेकल से एंटर करती है एयर, फिर ट्रेकिया में, ट्रेकियोल में और ट्रेकियोल से होते हुए tissues में चली जाती है। यहाँ आपको एक और बहुत अच्छी चीज़ दिख रही होगी कि यहाँ एक फ्लूइड फील्ड है। ये देखिए, जब एयर नहीं आई हुई है तो यहाँ पर जैसे आपने स्ट्रॉ डालकर, अगर कभी स्ट्रॉ डालकर जूस या कोई आपने लिक्विड थम्स अप वगैरह लिया है तो आपको पता है कि जब हम उसमें स्ट्रॉ डिप करते हैं तो उसके अंदर भी आपको लिक्विड फिल रहता है, और जब आप उसमें फूंक मार देंगे तो फूंक मारने पे वो जो स्ट्रॉ में लिक्विड है वो भी बाहर निकल जाएगा। तो जब नॉर्मल कंडीशन है तो ये ट्रेकिया, ये ट्रेकियोल्स हैं और यहाँ पर इसमें फ्लूइड फील्ड भरा, फ्लूइड फील्ड है। जब एयर इन होती है, यानी कि हवा जब आ रही है, तो इसकी वजह से ये एयर के प्रेशर से ये फील्ड हो जाते हैं, बाहर निकल जाता है फ्लूइड, और उस फ्लूइड के बाहर निकलने से एयर का डायरेक्टली टिश्यू से कांटेक्ट हो जाता है। और यही कारण है कि इसमें आपको कोई अलग से पिगमेंट रखने की, रेस्पिरेटरी पिगमेंट रखने की ज़रूरत नहीं होती है। यहाँ पर डायरेक्ट गैसियस एक्सचेंज होगा, डिफ्यूजन के थ्रू होगा, और उसके बाद ये कहानी रेस्पिरेशन की ख़त्म। अब आते हैं एक्सक्रीशन पे। तो एक्सक्रीशन में आपको चाहिए मैल्पीगियन ट्यूब्यूल्स। मैल्पीगियन ट्यूब्यूल्स से एक्सक्रीशन करेगा। इसमें आपको ग्लैंडुलर सिलेटेड सेल्स मिलती हैं और ये नाइट्रोजनस वेस्ट को कर लेती हैं, उसको यूरिक एसिड में कन्वर्ट करती हैं और उसको हिंडगट में डाल देती हैं। कॉकरोच यूरिकोटेलिक प्राणी हैं, यानी कि इसमें यूरिक एसिड का सिक्रीशन होगा। एक्सक्रीशन किसका होगा? यूरिक एसिड का एक्सक्रीशन होगा। अब इसके अलावा जो कुछ और हैं जैसे फैट बॉडी, नेफ्रोसाइट्स और यूरिकोज ग्लैंड्स। अब यूरिकोज ग्लैंड्स में याद रखना केवल मेल में मिलती हैं, ये भी आपके लिए इस साथ में क्या हेल्प कर रही हैं, एक्सक्रीशन में हेल्प कर रही हैं। कॉकरोच ने जो बनाया वो बनाया था पोटेशियम यूरेट। अब ट्यूब्यूल में जब हम इसको भेज रहे हैं तो जैसे ये आपके पास में मैल्पीगियन ट्यूब्यूल है, तो यहाँ आपने इसमें भेज दिया पोटेशियम यूरेट। पोटेशियम यूरेट के साथ में जब आप कार्बन डाइऑक्साइड और साथ में जब वाटर मिलाते हो तो आप इसमें मिला बना देते हो यूरिक एसिड और पोटेशियम बाइकार्बोनेट। तो पोटेशियम बाइकार्बोनेट आपने यहाँ बनाया, यूरिक एसिड बनाया और उसको फिर हम मिडगट के थ्रू बाहर रिलीज कर देते हैं। तो ये आपकी इक्वेशन हो गई, potassium urate, water, carbon dioxide, uric acid और पोटेशियम बाइकार्बोनेट बना देगा। इसमें मैल्पीगियन ट्यूब्यूल की याद रखना, ये दोनों तरीके से काम कर रही है, ये एब्जॉर्प्शन भी कर रही है और फिर सीक्रेशन भी करने का काम करती है। उसके बाद आइए इसका नर्वस सिस्टम पढ़ते हैं। नर्वस सिस्टम में आपको याद रखना है कि इसमें आपको सेगमेंट्स के अकॉर्डिंग कुछ गैंग्लियंस मिलते हैं और ये आपकी वेंट्रल साइड में मिलेगा। जिनमें हार्ट डोर्सल है उनमें नर्वस सिस्टम वेंट्रल है। हमारे अंदर हार्ट वेंट्रल है, इसलिए नर्वस सिस्टम डोर्सल साइड पे चला गया है। बस ये कॉन्सेप्ट पकड़ लीजिए। आपको याद रखना है इसमें तीन गैंग्लियन हैं जो थोरेक्स में होते हैं और छः गैंग्लियन हैं जो कि एब्डोमेन में होते हैं। आप देख रहे हैं प्रोथोरेसिक, मीजोथोरेसिक और मेटाथोरेसिक, तीन यहाँ पर हो गए हैं। वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स, ये आपको सिक्स एब्डोमिनल गैंग्लियन यहाँ पर मिलेगा। ये आपके पास में डोर्सल, इसकी एक नर्व कॉर्ड है, डबल है, याद रखना है, और इसी में गैंग्लियंस हैं जो कि इसके बॉडी पार्ट्स को सप्लाई दे रहे हैं न्यूरॉन्स की। अब इसका जो हेड है उसमें आपको <clears throat> बहुत थोड़ा सा नर्वस सिस्टम का पार्ट मिलता है और यही कारण है कि अगर मैं किसी कॉकरोच का हेड उड़ा दूं तो भी ये एक सप्ताह तक आराम से जिंदा रह सकता है। हेड रीजन में आते हैं तो इसको सुप्रा इसोफेजियल गैंग्लियंस यहाँ पर मिलते हैं। सुप्रा इसोफेजियल, सुप्रा मतलब ऊपर, इसोफेजियल गैंग्लियंस जो कि एंटीना और कंपाउंड आई को नर्व सप्लाई करते हैं। लेकिन इसकी जो नर्व कॉर्ड है याद रखिएगा वेंट्रल है, डबल है और सॉलिड है। हमारा जो नर्व कॉर्ड होगी वो डोर्सल होगी, सिंगल होगी और होलो होती है। तो बिल्कुल इसका अपोजिट हमारे अंदर कॉर्डेट्स के अंदर हो जाता है। अब अगर हम बात करें इसके सेंस ऑर्गन की, तो सेंस ऑर्गन में एंटीना, आई, मैक्सिलरी पैल्प और लेबियल पैल्प, इसके अलावा एनल सरसाई इसके अंदर पाए जाते हैं। ये इसकी जो कंपाउंड आई है वो डोर्सल सरफेस पर है। ये क्वेश्चन पे आया हुआ है कि कौन सी सरफेस पर होती है। इसके अंदर आपको 2000 हेक्सागोनल ओमेटिडिया मिलते हैं। <clears throat> ये आपको अलग-अलग एक ही जो, अ, कोई ऑब्जेक्ट है उसकी ये अलग-अलग आपको इमेजेस बनाकर बता रहा है और इसमें इसीलिए आप इसको मोज़ेक विजन बोलते हैं। ये भी इम्पोर्टेंट है और ये इसमें सेंसिटिविटी ज़्यादा है लेकिन रिजोल्यूशन इसका कम होता है। क्यों? क्योंकि इसको रात के टाइम पर देखना है, इसीलिए ये आपका नॉक्टर्नल विजन बन रहा है ड्यूरिंग नाइट, ये याद रखिएगा। इसके बाद आते हैं इसका रिप्रोडक्टिव सिस्टम। ये डायोशियस है, यानी कि male and female both are separate. तो मेल और फीमेल दोनों सेपरेट हैं, इसीलिए हमने इसको डायोशियस नाम दिया है। इसमें मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम में आपको मिलती है टेस्टिस, जो आपको मिलेंगी 4 टू 6 एब्डोमिनल सेगमेंट में। ये आप देख सकते हैं, यहाँ पर आपको टेस्टिस है 4 टू 6 एब्डोमिनल सेगमेंट में। उसके बाद में यहाँ दोनों टेस्टिस से मिलेगी वास डिफरेंस, और वास डिफरेंस जो जाएगी ये आपकी डायरेक्ट सेमिनल वेसिकल में खुलेगी इजेकुलेटरी डक्ट के साथ। तो इजेकुलेटरी डक्ट है, तो पहले तो आपके पास टेस्टिस हुआ, टेस्टिस से वास डिफरेंस हुआ, सेमिनल वेसिकल हुआ, सेमिनल वेसिकल के बाद इजेकुलेटरी डक्ट होगा। इजेकुलेटरी डक्ट मेल गोनोफोर में खुलेगा जो कि एनस के वेंट्रल साइड पर होता है, और इसमें आपको एक मशरूम शेप ग्लैंड भी मिलती है जो आपको मिलती है सिक्स सेवन्थ सेगमेंट के अंदर, और ये एसेसरी रिप्रोडक्टिव ग्लैंड की फॉर्म में काम कर रही है। तो मशरूम ग्लैंड और testis, seminal vesicle, ejaculatory duct, vas deferens, ये सारे नाम आप एकदम सीरियल से याद कर लीजिएगा। ये एक्सटर्नल जेनाइटेलिया गोनेपोफाइसिस या फैलोमियर्स कहलाते हैं। इसमें आपको लेफ्ट फैलोमियर, सूडोपेनिस जो कि वेजाइना को ओपन करने के काम आता है, टिटिलेटर एक हुक लाइक स्ट्रक्चर होती है, और ये काइटिनस और एसिमेट्रिकल स्ट्रक्चर्स हैं जो कि मेल गोनोफोर को कवर किए हुए हैं। तो गोनेपोफाइसिस यानी कि फैलोमियर आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है, फैलोमियर किस में होता है। उसके बाद स्पर्म्स को हम सेमिनल वेसिकल में स्टोर करते हैं, जो टेस्टिस से बन रहे हैं सेमिनल वेसिकल में स्टोर करेंगे, उनको वहीं पर आपस में चिपका लिया जाएगा, एक बंडल बना लिया जाएगा और उस बंडल को हम बोलेंगे स्पर्मेटोफोर, जिसको कि हम डिस्चार्ज कर देते हैं कॉपुलेशन के टाइम पर।
अब वो जो बंडल बन रहा है वो बंडल में आप देखेंगे कि अगर मैं उसकी लॉन्ग ट्यूब्यूल्स की बात कर रहा हूँ, ये जो आपको दिख रही हैं लॉन्ग ट्यूब्यूल्स, लॉन्ग ट्यूब्यूल्स क्या बना रही हैं, ये आपकी इनर लेयर ऑफ स्पर्मेटोफोर। तो ये जो लॉन्ग ट्यूब्यूल्स हैं इन्होंने इनर लेयर ऑफ स्पर्मेटोफोर बनाया है। उसके बाद इसके अंदर जो न्यूट्रिएंट्स भरने का काम है, ये न्यूट्रिएंट्स भरने का काम स्मॉल ट्यूब्यूल ने किया है। तो स्मॉल ट्यूब्यूल ने इसमें न्यूट्रिएंट्स भर दिए हैं और यहाँ पर जो आपके पास में आ रहा है इजेकुलेटरी डक्ट। अब इजेकुलेटरी डक्ट इसके ऊपर एक और कवरिंग करेगी, इस कवरिंग को आप देंगे आउटर मिडिल लेयर का नाम। तो मिडिल लेयर किसने बनाया है? मिडिल लेयर बनाया है इजेकुलेटरी डक्ट ने। इसके बाद आते हैं last phallic glands. Phallic glands जो यहाँ पर आपको दिख रही है ये इसके ऊपर बना रही है आउटर लेयर। जो फैलिक ग्लैंड्स हैं इन्होंने इसका आउटर लेयर का फॉर्मेशन कर दिया है। तो आप देख सकते हैं इस तरीके से अगर आप भी डायग्राम बनाकर रखेंगे बहुत क्लियर आपके लिए हो जाएगा। लॉन्ग ट्यूब्यूल्स ने इनर लेयर बनाई है, उसके बाद स्मॉल ट्यूब्यूल्स ने न्यूट्रिएंट्स भरे हैं, इजेकुलेटरी डक्ट ने मिडिल लेयर बनाई है और फैलिक ग्लैंड ने इसमें आपका आउटर लेयर बनाया है। और यूरिकोज ग्लैंड्स भी आपको यहाँ पर दिख जाएंगी जो कि लॉन्ग ट्यूब्यूल्स के साथ में होती हैं, जो कि यहाँ मेंशन नहीं हुई हैं। और ये क्या बन गया पूरा, ये बन गया स्पर्मेटोफोर। अब यहाँ आते हैं इसके लास्ट पार्ट पर, फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम। इसमें आपको दो लार्ज ओवरीज मिलेंगी सेकंड से लेकर सिक्स्थ एब्डोमिनल सेगमेंट में। तो सेकंड से सिक्स्थ एब्डोमिनल सेगमेंट में ओवरी मिलती है। उसके बाद में हर एक ओवरी के अंदर आपको एट ओवेरियन ट्यूब्यूल्स मिलते हैं, यानी कि ओवेरियोल्स मिलते हैं, जिसकी वजह से ये अपने अंदर इस तरीके से चेन ऑफ एग्स, अंडों की एक चेन बनाकर रखती है। उसके बाद में यहाँ पर आपको मिलता है दोनों ओविडक्ट्स मिलकर एक सिंगल मीडियन ओविडक्ट यानी कि वेजाइना बनाती है, जो कि सेवंथ सेगमेंट में होगी। तो कॉमन ओविडक्ट या वेजाइना ये आपको मिलेगी सेवंथ सेगमेंट में। और उसके साथ ही यहाँ पर आपको स्पर्मेथिका भी मिलती है जो कि सिक्स सेगमेंट में होती है और ये जेनाइटल चैम्बर में खुलती है। ये मैंने आपको बताया था कोलेटरल ग्लैंड्स जो स्टार्टिंग में था वो आपको मैंने बताया था कोलेटरल ग्लैंड्स में एक तरफ बहुत ज़्यादा है और दूसरी तरफ छोटी है, तो ज़्यादा ब्रांच नहीं है। जेनाइटल पाउच सेवन्थ, एट्थ और नाइन्थ चैम्बर मिलकर इसका जेनाइटल पाउच बना देते हैं। अब जो स्पर्म्स आप बनाएंगे वो आपने स्पर्मेटोफोर में भरे, उनको पूरा का पूरा स्पर्मेटोफोर यहाँ ट्रांसफ़र करना है। उसके बाद में फर्टिलाइज जब एग होगा तो वो कैप्सूल बनेगा जिसको आप ऊथीका बोलेंगे। ऊथीका डार्क रेडिश या ब्राउन कलर का होगा, इसकी 8 मिलीमीटर तक लॉन्गनेस होगी और इसको आप चिपका देंगे एक सूटेबल जगह पर जहां पर कि यहाँ इसको ह्यूमिडिटी भी मिले और फूड सोर्स भी हो। उसके बाद फीमेल 9 से 10 ऊथीका बना रही होती है और उसमें आपको 1 2 3 4 5 6 7 8, 8 अंडों की एक और 1 2 3 4 5 6 7 और 8 अंडों की दूसरी, दो कतारों में ये इस तरीके से इसके अंडे लगे रहते हैं। यानी कि टोटल 14 टू 16 eggs are in an single ootheca. अब उसके बाद इसका बहुत इंपॉर्टेंट एक और पॉइंट आता है कि डेवलपमेंट इसका कैसा है। पारोमेटाबोलस प्रकार का है क्योंकि इसमें आपको एक निम्फ मिलेगा। निम्फ और लार्वा में क्या डिफरेंस है? लार्वा बिल्कुल डिफरेंट होता है, वो उसके एडल्ट से बिल्कुल भी कोई सिमिलरिटी नहीं रखता है, लेकिन निम्फ एडल्ट के जैसा होता है, बस उसकी साइज छोटी होती है, इसलिए इसको पोरोमेटाबोलस टाइप का बोलते हैं। लिम्फ जो होते हैं, निम्फ बिल्कुल एडल्ट के जैसे होते हैं। ये 13 मॉल्टिंग करता है, ध्यान दीजिएगा 13 मॉल्टिंग होती है तब कहीं जाकर ये एडल्ट की फॉर्म लेता है। और लिए नेक्स्ट टू लास्ट में याद रखिएगा ये क्वेश्चन आ चुका है कि विंग पैड्स होते हैं। विंग पैड बन गए लेकिन विंग्स नहीं बने हैं। विंग कब आएंगे? जब वो एडल्ट कॉकरोच हो जाएगा। तो एडल्ट कॉकरोच में विंग होते हैं, लेकिन एडल्ट से जस्ट पहले वाले स्टेज में आपको विंग पैड्स मिलते हैं। और ये एक ग्रेजुअल मेटामॉर्फोसिस है जिसमें 1 2 3 13 टाइम्स काम होता है। अब एक निम्फ बनाया, निम्फ से गोनेड्स और विंग्स, विदाउट विंग्स और गोनेड होगा। ध्यान रखिएगा इसमें आपको गोनेड्स नहीं मिलेंगे, विंग्स नहीं मिलेंगे। एक साल में 13 मॉल्टिंग करते हुए ये एडल्ट बनता है और एडल्ट में गोनेड्स और विंग्स भी फाइनली मिल जाते हैं। अब इसका इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस केवल इतना सा है कि ये आपके लिए खतरनाक है, बीमारियां फैला रहा है, आपको फूड स्पॉइल कर देगा, कंटामिनेटेड कर देगा, इसकी जो स्मेली एक्सक्रीटा से है उसके साथ, और ये बहुत सारे बैक्टीरियल डिजीज़ का भी आपके लिए कैरियर होता है। तो इस तरीके से आज हमने ये लेसन और इसी के साथ पूरा कंप्लीट किया है और आप इसे अच्छे से कंप्लीट करेंगे ऐसे मैं उम्मीद करता हूँ। All the best.